हाई गाईज वेलकम तो मा यूटूब चैनल आज हम जानेंगे डॉक्ट्रिन्स ऑफ अल्ट्रा वायर्स और उसके बाद कंस्ट्रक्टिव नोटिस क्या होती है और उसके बाद में हम जानेंगे इंडोर मैनेजमेंट के बारे में अब जब भी किसी कमपनी का जो भी मेमरंडम of association में जो भी objective दिये जाते है तो उनके the said objectives जब वो company किसी objective को realize करने के लिए या promote करने के लिए जो power exercise करती है in relation to that objectives then it will be intra-wires means within the powers of the company और इसकी contrary condition में क्या होगा जब वही memorandum of association में दिये हुए उसके objectives जब वो promote या realize करने के लिए उसके outside the power अगर वो exercise करती है अपनी power को तो उसे हम ultra-wires कहते है तो यह terminology का अगर meaning हम देखे तो intra-wires मतलब within the powers of the company and ultra-wires means beyond the powers of the company अब हम ultra-wires transaction के effect के बारे में हम अभी जानेंगे अगर एक ultra-wires transaction initiate होती है तो इसे totally null and void करके declare किया जाएगा और इसके लिए कुछ इसके इस transaction की वज़े से अगर कुछ obligation अगर कुछ contract में generate होते है तो company को हम liable नहीं decide कर सकते है और कुछ reason देके या कुछ ratification करके इस transaction को intra-wise में convert नहीं किया जा सकता है अब example purpose के लिए हम यहाँ पर देखेंगे कि suppose एक company है उसके memorandum of association या इसमें दिया नहीं है कि वो lend कर सकती है बट फिर भी उन्होंने lending करिये यानि किसी को करजा दे दिया तब उस करज की वसुली करना ये company को by default उसका एक हक मिल जाता है उसको एक right मिल जाता है अब इस condition में जो भी debtor है जिसने भी करजा लिया है वो ऐसे नहीं कह सकता है कि company के memorandum of association में उसकी lending power नहीं दी है फिर भी उन्होंने lend किया और इन्होंने करजा ले लिया पर debtor या करज़ेदार के पास ऐसा कुछ भी हक नहीं है कि वो company के खिलाफ ऐसा question arise कर सकता है कि आपके company के पास इसी कुछ भी power नहीं है अब ऐसा क्यों होता है तो इसका reason हम अभी देखेंगे कि जब भी कोई company जब incorporation होता है जब वो company का setup होता है तब जो company के जो भी memorandum of association है या article of association है वो company के register किये जाते है register of companies की अब register of companies ये तो एक public office है तो indirectly की ये जो memorandum of association और article of association जो company ने register of company के साथ register किये है ये एक public document बन जाते है अब जब कोई व्यक्ति ऐसे register company के साथ जब deal करती है तो by default ऐसा accept किया जाता है कि उस person को जो भी objectives उसमें दिये है memorandum of association and article of association में वो उसको means he is having the complete knowledge of that particular objectives अब ये जो presumption है कि उसको उसके objectives के बारे में सब कुछ knowledge है उस company के बारे में तो ये जो presumed notice जिसे हम कहते है उसको ही constructive notice कहा जाता है और ये जो total doctrine है ये total doctrine को doctrine of constructive notice कहा जाता है इसका मतलब कि उस व्यक्ति ने यहाँ पर एक presumption किया जाता है कि उस व्यक्ति को उसका पूरा knowledge या public documents जो भी है उनके बारे में पूरी जानकरी उसको है अब इस presumption के दाएरे में वो company की जो भी power है इसके बारे में भी उसको पूरा knowledge है ऐसा presumption किया जाता है और उसके साथ ही उसके जो भी officers है यहने executive powers जिसे हम बोल सकते हैं जो power को execute करने की क्षमता रखते हैं उनके बारे में भी पूरी जानकरी है ऐसा एक presumption किया जाता है और इसी चीज में जब कोई person एक company के बारे में ऐसा कुछ argument अगर वो raise करता है कि उसे कुछ इनके बारे में या document के बारे में company के बारे में कुछ idea नहीं है after dealing with that company then उसे एक negative concept कहा जाता है constructive notice का जिसे वो raise नहीं कर सकता है अब यहाँ पे जो constructive notice का जो principle है वो company को protect करने की क्षमता रखता है और उसके बाद में जो indoor management की जो doctrine है वो हम जो person है जो company के साथ जो party deal कर रही है उसको protect करने के बारे में यहाँ पे dictate करती है अभी suppose की company की internal functioning में कुछ disturbance आ रही है या जो भी उसकी internal management है उसमें अगर कुछ किसी ने irregular business वहाँ पे किया है पर अगर वो जो party या person है जो भी company के साथ deal कर रहे है उनका जो business है वो अगर contract के हिसाब से होगा means inconsistent with that regulation अगर होगा तो उसका impact इसके या person या party के ओपर कुछ में नहीं गिरेगा he will get the fully assured returns as per his contract यानि simplified language में अगर हम देखेंगे तो company के अंदर कुछ भी अगर जुमला होता है तो उसका impact उसके client या उस person dealing person के ओपर कुछ भी नहीं रहेगा इसी doctrine को हम indoor management कहते है thank you for watching my video please like my video share and subscribe to my channel